आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि कैसे मैंने अपने तीन बच्चों के छोटे से कमरे को एक शानदार और मज़ेदार जगह में बदल दिया। पत्नी ने गलती से तीन बच्चे पैदा कर दिए और मैंने सिर्फ एक बंक बेड और एक सिंगल बेड खरीदा था। बच्चे रोज बिस्तर के लिए लड़ते रहते थे, तो मैंने सोचा क्यों न सब कुछ बदल दिया जाए। सबसे पहले मैंने गैल्वनाइज्ड स्क्वायर स्टील का इस्तेमाल करके एक बेड फ्रेम बनाया और इसे पर्यावरण हितैषी लकड़ी के वेनियर से कवर किया। उस पर एक गद्दा रखा जिससे मेरी बेटी एलिस के लिए बिस्तर बन गया। नीचे की जगह का इस्तेमाल कपड़े टांगने के लिए किया, जिससे यह एक वार्डरोब बन गया। बिस्तर के साइड में एक बड़ा डेस्क बनाया जो एलिस का स्टडी एरिया बन गया, जहां दोनों बच्चे साथ में पढ़ सकते हैं। डेस्क के पास एक बड़ा वार्डरोब बनाया जिसमें ऊपर ऑफ सीजन के कंबल और नीचे पर्पल शर्ट्स और पैंट्स रखने की जगह है, जिससे बच्चों में फैशन डिजाइन का शौक बढ़े। एलिस के स्टडी मटीरियल्स के लिए भी जगह बनाई। कई ड्रॉर्स बनाए जो सीढ़ियों का काम भी करते हैं। नीचे के ड्रॉर्स में एलिस की मोजे और बड़े ड्रॉर्स में खिलौने रखे जाते हैं। साइड में बढ़ते हुए एक और बेड फ्रेम बनाया, इसे विस्तार स्क्रू से मजबूती से लगाया और पर्यावरण हितैषी लकड़ी के वेनियर से कवर किया। इस पर एक सॉफ्ट गद्दा रखा जो एलिस के बिस्तर के लिए मजबूत और आरामदायक है, ताकि वह बिना किसी हरकत के बैले डांस कर सके। बिस्तर को ऊंचा बनाया और साइड बैरियर्स के लिए वॉल प्लैंक्स का इस्तेमाल किया। इसके पास एक पार्टीशन बनाया जो अच्छी वेंटिलेशन और रोशनी देता है, साथ ही बच्चों की सुरक्षा और सुरक्षा के लिए वुडन पार्टीशन वॉल पर विंड ब्लॉकर का काम करता है। फिर गैल्वनाइज्ड स्क्वायर स्टील का इस्तेमाल करके मेरे बेटे लियाम के लिए एक बेड फ्रेम बनाया। इसे पर्यावरण हितैषी लकड़ी के वेनियर और एक सांस लेने योग्य रिब्ड फ्रेम से कवर किया, जिससे सोते समय आराम मिलता है। बिस्तर के नीचे तीन बड़े ड्रॉर्स लगाए जो लियाम के बदबूदार मोजे और अंडरवियर को अलग अलग रखते हैं, साथ ही खिलौनों के लिए भी जगह बचाते हैं। दीवार के खिलाफ एक सॉफ्ट बैकिंग लगाई ताकि सोते समय आराम मिले। सीढ़ियों के नीचे एक कैबिनेट बनाया जिससे हर उपलब्ध जगह का उपयोग हो सके। साइड में बढ़ते हुए एक डेस्क बनाई जिससे लियाम का स्टडी एरिया बन गया। जिप्सम बोर्ड का इस्तेमाल करके पार्टीशन वॉल्स बनाई जो विभिन्न क्षेत्रों को प्रभावी ढंग से विभाजित करती है। कुछ narrow stainless steel glass doors लगाए जो पारदर्शी और अपारदर्शी दोनों हैं, जिससे स्पेस का दृश्य आकर्षण बढ़ता है। इसके पास एक ग्लास पार्टीशन लगाया जिससे लियाम का कमरा अच्छी तरह से रोशनीदार रहता है। इसके बगल में एक सीट बनाई जो लियाम के कंबल और कपड़े सॉर्ट करने के लिए है, जिससे तीनों बच्चे अलग अलग रह सके बिना एक दूसरे की प्राइवेसी में खलल डाले। यह व्यवस्था व्यावहारिक और सौंदर्यपूर्ण दोनों है। तो दोस्तों, चाहे समस्या कितनी भी बड़ी क्यों न हो, थोड़ी क्रिएटिविटी और जुगाड़ से सब कुछ संभव है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।